हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच जो सेकंड वनडे मैच होने वाला है। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की आपको यहाँ पे पांच teams plus weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी, कौन सी वीक रहेगी, इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, प्लस आपके साथ बाय की पिक्स और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर होने वाली है। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। और इसे जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट पे आपको दिया हुआ है। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट। देखो, बात की जाए यहाँ पे जो वेन्यू रहने वाला है वो रहेगा यहाँ पे ईडन गार्डन कोलकाता का स्टेडियम है। ध्यान रख के चलना, बहुत आइकॉनिक और बहुत पुराना स्टेडियम है और वह इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट स्टेडियम है और वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट स्टेडियम है। बाकी वेदर के बारे में अगर बात किया तो क्लियर रहने वाला है वेदर, इनका कोई भी चांस नहीं है। इन्वेस्टमेंट अगर देखें तो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं एज your wish. Team कौन सी जीतेगी, डेफिनेटली इंडिया की टीम के जीतने का हाई चांस है। और डेफिनेटली फॉर्मेट के बारे में अगर बात की तो फिफ्टी फिफ्टी ओवर्स का है, वनडे है। पिच रिपोर्ट के बारे में अगर बात किया तो गुड बैटिंग पिच है, बैटिंग के लिए अच्छे पिच है, बट कहीं ना कहीं यहाँ पे जो स्पिनर्स को अच्छा सपोर्ट मिलता है। काफ़ी टाइम से यहाँ पे ईडन गार्डन पे स्पिनर्स के लिए कुछ ना कुछ है और जैसे जैसे मैच बढ़ता जाता है वैसे वैसे स्पिनर के लिए कुछ ना कुछ इस ग्राउंड पे है। बाकी बाउंड्रीज के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे साठ से सत्तर मीटर की बाउंड्रीज है, ध्यान रख के चलना। बाकी अगर बात किया तो तीन तीस वनडे मैचेस इस ग्राउंड पे अभी तक हुए हैं, जिसमें अट्ठारह मैचेस बैटिंग पहले करते हुए टीम ने जीता है और यहाँ पे ग्यारह मैचेस जीते हैं सेकंड बैटिंग करते हुए, इसलिए और एक का कोई रिजल्ट आ रही है। ये चीज़ निकल के जरूर आती है कि यहाँ पे जो टीम ने पहले बैटिंग करी है उसने ज़्यादा मैचेस जीते, इसलिए एक चांस रहेगा कि टीम पहले टॉस जीत के पहले बैटिंग करना चाहेगी। बट फिर अगले पहले एक और चीज़ दिक्कत देने वाली वो ये है कि टॉस जीत के पहले टीम बॉलिंग भी कर सकती है। रीज़न ये है कि यहाँ पे ड्यू फैक्टर बहुत ज़्यादा रहेगी, क्योंकि ये आ, आपको पता है बे ऑफ बंगाल के एक साइड में है, तो कहीं ना कहीं वहाँ पे ओवरसीज़ का मतलब ड्यू का थोड़ा फैक्टर रहता है नाइट के टाइम पे, जिसके कारण जो टीम बाद में बॉलिंग करती है उनको बॉलिंग करने में दिक्कत होती है, क्योंकि बॉल में बहुत ओस जम जाती है, इसके कारण बॉल ग्रिप नहीं बन पाती। तो इसलिए कहीं ना कहीं टीम के पास दो चॉइस है कि यहाँ पे जो रिकॉर्ड है वो है बैटिंग पहले करते हुए अच्छा, अदरवाइज अगर ड्यू फैक्टर देखेंगे माइंड में तो ड्यू फैक्टर देख के लगता है कि यहाँ पे बैटिंग सेकंड करनी चाहिए। तो दोनों ही चांसेस हो सकते हैं, टीम पहले टॉस जीते कुछ भी कर सकती है।
बाकी अगर बात किया तो यहाँ पे है हाईएस्ट स्कोर जो है वो है यहाँ पे 404 इंडिया ने ही स्कोर किया था श्रीलंका अगेंस्ट 2014 में, जिसमें रोहित शर्मा ने दो रन मारे थे और इस ग्राउंड पे जो हाईएस्ट है वो दो है। रोहित शर्मा का फेवरेट ग्राउंड है ईडन गार्डन, हमेशा इस ग्राउंड पे अच्छा परफॉर्म करता है। बाकी आ जाती है एवरेज स्कोर के बारे में, ढाई सौ के आसपास एवरेज स्कोर देखने को मिलेगा। हाईएस्ट चेस मतलब चेस करते हुए किसी टीम ने अगर जो टारगेट को चेस करा वो तीन सौ सत्रह है, ध्यान रख के चलना। बाकी अगर बात करें टॉस के बारे में, ऑलरेडी बोल चुका हूँ मैं कि क्या रहेगा। वैसे टॉस पहले बैटिंग करनी चाहिए टॉस जीत के, बट ड्यू फैक्टर की वजह से पहले बॉलिंग भी करनी बनती है। बाकी पंट पिक जो ग्रैंड लीग में आपको अच्छी रैंक दिला सकते हैं उसमें है युजवेंद्र चहल, अशिता फर्नांडो, लहिरू कुमारा और यहाँ पे चामिका करुणारत्ने। बाकी बाई की पिक जो रहने वाली वो है यहाँ पे जिनका सिलेक्शन रेट बहुत कम है, जिनको आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, आपकी अच्छी रैंक आ सकते हैं क्योंकि अच्छा कर सकते हैं। बाई की पिक के बारे में अगर बात किया तो यहाँ पे सिराज है, उमरान है, हसारंगा है, पांड्या और अक्षर पटेल। ये मेरी पांच बाई की पिक रहने वाली है। बाकी सेल की कोई भी पिक नहीं है। अगर बात की जाए तो यहाँ पे आते हैं इंडिया की टीम के बारे में। लास्ट मैच में तीन सौ तिहत्तर मारे, सात विकेट के नुकसान पर मैच जीत लिया था इजीली। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो टीम की रहेगी इसमें है Rohit Sharma captain plus right R का मतलब राइट हैंड बैट्समैन है और एल लिखा हुआ तो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है। राइट हैंड बैट्समैन ने पहले मैच में अच्छे टच में नजर आया, 83 स्कोर किया और डेफिनेटली यहाँ पे जो फेवरेट ग्राउंड है रोहित रोहित शर्मा का ईडन गार्डन, तो यहाँ पे डेफिनेटली उम्मीद भी है कि और अच्छा करता हुआ नजर आए तो टीम में जरूर लेके जाएंगे, सेफ ऑप्शन है। और बात यार आप वाइस कैप्टनसी वगैरह भी यहाँ पे रोहित शर्मा को कर सकते हो, तो इंपॉर्टेंट रहेगा रोहित शर्मा आपके लिए। बाकी है Shubman Gill, right hand batsman, last match अच्छी बैटिंग करी, सत्तर रन मारे और टी ट्वेंटी वाले सीरीज में अच्छी फॉर्म में नहीं था, टेस्ट मैचेस में सेंचुरी की थी। तो थोड़ा लंबा फॉर्मेट जब आता है यहाँ पे थोड़ी बॉलें जो खेलने को मिलती है, जैसे कि टेस्ट हो गया या वनडे हो गया, वहाँ पे शुभमन गिल का रिकॉर्ड अच्छा है, तो कहीं ना कहीं शुभमन गिल को वनडे ऐसे फॉर्मेट में टीम में ले सकते हो क्योंकि ओपन करते हुए इसको स्टार्टिंग में कुछ बॉलें चाहिए होती है सेट होने के लिए, तो डेफिनेटली यहाँ पे शुभमन गिल को टीम में ले सकते हो। बाकी अगर बात किया तो यहाँ पे है विराट कोहली। देखो यहाँ पे सही बोलूँगा कंसिस्टेंसी तो नहीं है फिलहाल अभी विराट कोहली में, क्योंकि अब सेंचुरी स्कोर किया, अब शायद है कि जल्दी भी आउट हो सकता है, क्योंकि लास्ट मैच में अगर आप उठा के देखोगे तो दो कैचेस छुटी थी, एक 52 रन पे छुटी थी, फिर एक 81 के आसपास छुटी थी। और अगर आपने इससे पहले जब ईशान किशन ने डबल सेंचुरी की थी, तब विराट कोहली ने भी सेंचुरी की थी बांग्लादेश के अगेंस्ट, वहाँ भी दो कैच, एक दो कैचेस छुटी थी। तो विराट कोहली को चांस मिलते हैं तभी विराट कोहली थोड़ा अब यहाँ पे बड़ी इनिंग में कन्वर्ट कर पा रहा है। आ, तो अगर यहाँ पे फील्डिंग अच्छी हो जाए तो स्टार्टिंग में विराट कोहली चांस जरूर देता है कैचिंग वगैरह की, अगर वो टीम पिक कर ले तो फिर विराट विराट कोहली जल्दी आउट हो सकता है। तो ये ध्यान रखने की जरूरत है, अगर विराट कोहली का स्टार्टिंग के चांस अगर जब वो देता है तो अगर वो कैच कर लोगे तो जल्दी आउट हो जाएगा, अदरवाइज अगर ड्रॉप करोगे तो फिर वो बड़े इनिंग में कन्वर्ट कर देगा। तो ये चीज़ ध्यान रखने वाली, आप कैप्टन वाइस कैप्टनसी कर सकते हो, सेफ ऑप्शन है और मेजोरिटी लोग करके भी आएंगे। बाकी है Shreyas Iyer, right hand batsman, hot form है, लास्ट मैच में भले ही जल्दी आउट हो, मतलब अट्ठाईस रन मारे हो, अट्ठाईस रन मारे थे मतलब ओपनरों ने अच्छा किया था। अगर एक दो विकेट जल्दी करेंगे तो फिर श्रेयस अय्यर की इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी। और अय्यर का लास्ट ईयर इंडिया के लिए सबसे ज़्यादा रन वन मारे थे वनडे में और बहुत अच्छी फॉर्म में भी था। इसलिए कहीं ना कहीं मैं अय्यर को माइंड में रखते हुए टीम में जरूर लेना चाहूँगा। और अय्यर का जो फॉर्म है इंडिया के लिए लास्ट ईयर बहुत अच्छा रहा था, सबसे ज़्यादा रन बनाए थे इंडिया के लिए वनडे इंटरनेशनल में लास्ट ईयर। बाकी अगर पहले मैच में अट्ठाईस मारे, बाकी यहाँ पे के एल राहुल थर्टी नाइन मारे। वनडे से फॉर्मेट में राहुल भी ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस कर रहा है। और टेस्ट मैच में पूरा फ्लॉप रहा था, अब कैप्टनसी मिली थी टेस्ट मैच में बांग्लादेश के अगेंस्ट, उसमें बैटिंग करते हुए बिल्कुल फ्लॉप रहा था दोनों दोनों ही टेस्ट मैचेस में। बट आप टीम में कंसीडर करना चाहो तो कर सकते हो। यहाँ पे थर्टी नाइन स्कोर किया लास्ट मैच में, प्लस विकेट कीपिंग कर रहा था, कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट मिलेंगे। बाकी यहाँ पे Hardik Pandya right hand batsman, fast bowler, good form, अच्छी फॉर्म में था, ठीक है। बाकी अगर बात किया चौदह रन बनाए लास्ट मैच में, छह ओवर डाला जहां एक विकेट मिला है। ध्यान रख के चलना, टीम में कैप्टन वाइस कैप्टनसी कर सकते हो। अक्षर पटेल के बारे में बात किया तो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और इसकी जो फॉर्म रही थी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में बहुत ही बढ़िया रही थी और प्लेयर ऑफ द सीरीज में आई थिंक रहा था, टी ट्वेंटी सीरीज रही थी अभी श्रीलंका प्लस इंडिया के बीच में। प्लस इससे पहले भी अक्षर पटेल बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करता हुआ आ रहा है और कहीं ना कहीं ईडन गार्डन पे जो है स्पिनर्स के लिए कुछ ना कुछ है तो अक्षर पटेल और अच्छा कर सकता है। Left arm orthodox spin bowler है, अपनी लाइफ की बेस्ट फॉर्म में। पहले मैच में नौ रन मारे, दस ओवर डाला, विकेट ना मिला, बट ये ग्राउंड ऐसा यहाँ पे अच्छा कुछ कर सकता है अक्षर पटेल। डेफिनेटली यहाँ पे बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से अच्छा कंट्रीब्यूशन दे सकता है। बाकी मोहम्मद शमी के बारे में अगर बात करें तो फास्ट बॉलर है, चार रन मारे, नौ ओवर में एक विकेट लिया, टीम में कंसीडर कर सकते हो। बट यहाँ पे हाँ मैं थोड़ा फास्ट बॉलर में सिराज और, और यहाँ पे उमरान को ज़्यादा प्रेफर करूँगा कि रिसेंट में सिराज ने अपनी लाइफ की बेस्ट फॉर्म में और अभी अपने रिसेंट में अगर आप देखो तो यहाँ पे मैंने लास्ट मैच में यहाँ पे शामी और चहल दोनों को ड्रॉप करके मैंने सिराज और उमरान को ही लिया था। इसके पीछे रीज़न बता देता हूँ कि ये रीज़न ये था कि यहाँ पे जो है वो अभी रिसेंट में जो न्यूजीलैंड में खेल के आ रहा है सिराज, वहाँ इसने चार चार विकेट लिए थे। बांग्लादेश के अगेंस्ट इसने बॉलिंग अच्छी की थी, तीन तीन चार चार विकेट लिए थे। उमरान तो कंसिस्टेंटली दो तीन विकेट हर वनडे मैच में निकाल ही रहा है। तो यहाँ पे इन दोनों की परफॉर्मेंस जो है वो बहुत अच्छी रही है लास्ट लास्ट मतलब लास्ट को जितने मैचेस खेले हैं। चहल ऐसे पिच पे अच्छा कर सकता है, बट सिलेक्शन रेट लोगों ने आज बहुत कम किया है। बट ध्यान रख के चलना, ईडन गार्डन पे स्पिनर्स के लिए कुछ ना कुछ है। चहल आपके लिए पंट पिक बनेगा, ग्रैंड लीग में या मिनी ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। आप शामी को भी ले सकते हो, बट मैं सिराज और उमरान मलिक को थोड़ा ज़्यादा प्रेफर करूंगा। शामी को भी आप ले सकते हो, बट मैं थोड़ा इनमें से अगर आप लिमिटेड प्लेयर ले सकते हो तो मैं सिराज और उमरान को थोड़ा ज़्यादा प्रेफर करने वाला हूँ। पहले से उमरान ने तीन विकेट लिए, सिराज ने दो विकेट लिए। बाकी डेथ ओवर से पंद्रह से बीस ओवर के, सॉरी यहाँ पे चालीस से पचास ओवर के बीच में आपको यहाँ पे सिराज, शामी और उमरान बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। बेंच में यहाँ पे Washington Sundar left hand batsman off spin bowler, पहले मैच में बाहर बैठा था और शायद आज भी बाहर बैठेगा। बेस्ट इन ओडीआई, ओडीआई में बहुत अच्छा रिकॉर्ड है यहाँ पे वाशिंगटन सुंदर का, ध्यान रख के चलना। और जो इसकी जब सीरीज रही थी बांग्लादेश हो या फिर न्यूजीलैंड के साथ, दोनों ही अच्छी रही थी। और बाकी मुझे लगता है वैसे बाहर बैठेगा।
Surya Kumar Yadav right hand batsman, Iyer या फिर सूर्य कुमार में से खेलेगा, बट मुझे लगता है अय्यर को जरूर चांस मिलेगा क्योंकि अय्यर ने लास्ट साल पूरे ईयर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करी है वनडे में। बाकी ईशान किशन के बारे में आप बात किया तो लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, fastest double hundred versus Bangladesh, तो यहाँ पे ये भी बाहर बैठे क्योंकि गिल को चांस बनेगा। गिल ने अच्छी परफॉर्मेंस कर दी पहले मैच में, तो मुझे लगता है फिर से आज गिल को ही चांस मिलेगा। और यहाँ पे ईशान किशन जो डबल सेंचुरी की है बांग्लादेश के अगेंस्ट, तो यहाँ पे डेफिनेटली मुझे लग रहा है बाहर बैठ बैठ रहा है यहाँ पे, और वैसे मिलना चाहिए मौका, बट चांस नहीं है कोई भी। अर्शदीप वनडे वनडे में अभी तक कोई खास परफॉर्मेंस रहा, मतलब अभी तक मौका मिला आई थिंक मिला नहीं है, और अभी तक देखेंगे तो अर्शदीप से उम्मीदें काफ़ी हैं, बट टी ट्वेंटी ऐसे फॉर्मेट में ज़्यादा बेटर है। बाकी कुलदीप यादव के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे Kuldeep Yadav left hand chinaman bowler, grand league की पिक अगर खेलता है तो, और ऐसे ग्राउंड पे अच्छा कर सकता है अगर उसको चांस बनता है कहीं ना कहीं से। तो यहाँ पर टीम आज चहल की जगह कुलदीप को मौका दे दे, उस चक्कर में यहाँ पे कुलदीप आपके लिए अच्छी पिक बन सकता है, स्पेशली ग्रैंड लीग में या स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि जो जो ग्राउंड है वो जो पिच है वो आज कहीं ना कहीं स्पिनर के लिए कुछ ना कुछ छोड़ के जरूर जाएगी। टीम में इंपॉर्टेंट बोलोगे तो आप डेफिनेटली यहाँ पे जो इन्फॉर्म प्लेयर लास्ट में सारे रहे थे, अय्यर भी इंपॉर्टेंट रहेगा, हार्दिक पांड्या बन जाएगा, अक्षर पटेल बन जाएगा, देन यहाँ पे आएगा मेरे लिए सिराज और उमरान मलिक, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट बनेंगे इंडिया की टीम। श्रीलंका की टीम के बारे में अगर बात की तो पॉसिबल इलेवन जो रहेगी उसमें पाथुम निशांका आपको ओपनिंग करते नजर आएगा, जो राइट हैंड बैट्समैन है। रिसेंट जो फॉर्म है वो इतनी अच्छी नहीं रही थी, ना ही लंका प्रीमियर लीग में रही थी, ना ही अभी टी ट्वेंटी सीरीज इतनी अच्छी गई थी, बट पहले मैच में सेवेंटी टू रन की एक अच्छी इनिंग खेली, टीम में ले सकते हो, इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए बन जाएगा श्रीलंका की टीम से। बाकी अगर बात किए तो अविष्का फर्नांडो अभी लंका प्रीमियर लीग जो हुआ था उसमें सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला बैट्समैन था पूरे टूर्नामेंट में, और लंका प्रीमियर लीग वही है कि जैसे इंडिया में आईपीएल होता है वैसे लंका में लंका प्रीमियर लीग होता है, तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, और यही रीज़न है कि इसको मौका मिला वापस इंटरनेशनल साइड में। और मुझे लगता है कि अगर खेलता है तो जरूर ट्राई करना है ग्रैंड लीग की टीम में, पहले मैच में पाँच रन मारे और बहुत बढ़िया बैट्समैन है। बाकी अगर बात किया तो यहाँ पे है कुशाल मेंडिस, पहले मैच में जीरो पे आउट हो गया, बट टी ट्वेंटी सीरीज में बहुत अच्छी फॉर्म में था। और दूसरी साथ बात की जाए तो यहाँ पे ये लास्ट काफ़ी लंबे टाइम से यहाँ पे वर्ल्ड कप से उठा के देख लो या लंका प्रीमियर लीग उठा के देख लो या फिर इंडिया का टी ट्वेंटी सीरीज देख लो, अच्छी फॉर्म में टीम में जरूर लेके जाना। मैं के एल राहुल के ऊपर प्रेफर कर रहा हूँ कुशाल मेंडिस को। बाकी यहाँ पे है Charith Asalanka, left hand batsman, not consistent, consistency नहीं है काफ़ी लंबे टाइम से, ट्वेंटी थ्री स्कोर किया लास्ट मैच में, और कभी कभार पार्ट टाइम जरूरत पड़ने part time off spin bowling भी कर लेता है, बट इनके पास ऑलरेडी अच्छे खासे स्पिनर पार्ट टाइम में भी अवेलेबल है, तो धनंजय डिसिल्वा, तो इसलिए चांस इसके कम है बॉलिंग करने के। और इसकी जो परफॉर्मेंस रही थी एक मैच में, इसने अच्छी मैच विनिंग इनिंग खेली थी रिसेंट में अफगानिस्तान के साथ जो श्रीलंका की वनडे सीरीज हुई थी उसमें इसने थर्ड वन जो लास्ट वनडे रहा था उसमें मैच विनिंग 84 स्कोर किया था। कंसिस्टेंट नहीं है बट जरूरत पड़ने पर कभी रन मार जाता है। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना। बाकी है धनंजय डिसिल्वा, लंका प्रीमियर लीग में बिल्कुल फ्लॉप रहा था, टी ट्वेंटी सीरीज में भी फ्लॉप रहा, बट पहले वनडे मैच में सैंतालीस रन मारे, साथ ही साथ पांच ओवर में एक विकेट लिया।
टीम में लेना चाहो तो ले सकते हो, आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करते हुए नजर आ सकता है। बाकी यहाँ पे Dasun Shanaka captain plus right hand batsman, fast bowler, red hot form, मतलब बहुत अच्छी फॉर्म में टी ट्वेंटी सीरीज में तो अच्छी परफॉर्मेंस करी ही करी, साथ ही पहले मैच वनडे में भी 108 मारे और तीन ओवर में एक विकेट लिया। भाई बंदे ने मतलब लास्ट मान सकते हो कसम जब ये बीस रन पे था तो तब विकेट गिर गए थे आठ, तो और यहाँ पे एक ऑप्शन था कि कसुन रजिता और दिलशान मधुशाना का था वो इंजर्ड था, तो चांस था कि शायद शाना का बॉलिंग कर बैटिंग करने भी ना आए दशुन वो क्या कहते हैं मधुशाना का। तो यहाँ पे इसलिए जो रजिता ने एक एंड पे डबल मतलब सिंगल सिंगल डबल डबल मतलब सिंगल सिंगल और यहाँ पे डॉट डॉट खेला और बंदे ने सिर्फ एक एंड से शॉर्ट ही शॉर्ट चौके छक्के चौके छक्के से अस्सी रन मारे। तो बहुत बड़ी बात होती है ग्राउंड में खड़े होकर तुम सिर्फ बाउंड्री से रन बना रहे हो और लास्ट विकेट है। तो यहाँ पे बोलूँगा कि यहाँ पे काफ़ी अच्छी पावरफुल हिटिंग बैटिंग है, यहाँ पे शनाका की बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर लेता है, जरूरत पड़ने पे तीन ओवर लास्ट मैच में डाले, एक विकेट लिया और एक सौ आठ रन भी बनाए। हसारंगा के बारे में अगर बात किया तो ऐसे पिचेस पे अच्छा कर सकता है, पहले से दस ओवर में विकेट तो नहीं मिला, बैटिंग से सोलह रन मारे, कैप्टन या वाइस कैप्टनसी कर सकते हो क्योंकि ईडन गार्डन की पिच कहीं ना कहीं कुछ हसरंगा को देख के जरूर जाएगी। मुझे लगता है आज वाले मैच में अच्छा करना चाहिए। काफ़ी टाइम हो गया कि हसरंगा ने भी तीन चार तीन चार विकेट निकाले नहीं, उम्मीद है कि आज कुछ करके जाए डिफरेंट। लेग स्पिन बॉलर है और श्रीलंका का बेस्ट ऑलराउंडर है। बाकी यहाँ पे अगर बात किया तो दिनुत वेल्लालगे की जगह मुझे लगता है कि यहाँ पे महेश तीक्षणा को मौका मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे वेल्लालगे पहले मैच में फ्लॉप रहा और इनका एक्सपीरियंस प्लेयर लास्ट मैच में बाहर बैठा हुआ था, तो ये चांस है, ये चेंज हो सकता है। और तीक्षणा अगर खेलेगा तो आप ट्राई कर सकते हैं स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। बाकी यहाँ पे है चामिका करुणा रत्ने, यहाँ पे डेफिनेटली आपको एक ऑलराउंडर मिल रहा है और बॉलिंग सेक्शन में आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना। चौदह रन मारे लास्ट मैच, आठ ओवर में एक विकेट लिया, मीडियम फास्ट बॉलर है। कसुन रजिता ने बहुत अच्छी बॉलिंग की, दस ओवर में तीन विकेट लिए, नौ रन नौ रन बैटिंग से ही बनाया। और दूसरी बात याद ध्यान रखना, अभी रिसेंट लंका प्रीमियर लीग में इसने दो दो बार पाँच पाँच विकेट लिए थे, तो काफ़ी अच्छी बॉलिंग भी की थी यहाँ पे कसुन रजिता ने। इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, टीम में लेके जरूर जाएंगे। बाकी दिलशान मधुशाना का जो लास्ट मैच में इंजर्ड हो गया था, लास्ट में डेथ ओवर से बॉलिंग भी नहीं की थी, और इसकी जगह यहाँ पे मुझे लगता है लहीरू कुमारा को मौका मिलेगा। और लहीरू कुमारा जो बॉलर है वो विकेट टेकर है, भले ही रन खाता हो पर विकेट देने विकेट लेके जरूर देता है, तो इसलिए ट्राई कर सकते हैं स्पेशली ग्रैंड लीग में। डेथ ओवर्स में आपको यहाँ पे पंद्रह से बीस ओवर के सॉरी चालीस से पचास ओवर के बीच में यहाँ पे रजीता और यहाँ पे अगर मधुशाना का खेलेगा तो अदरवाइज यहाँ पे लहीरू कुमारा की जगह डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा रजीता और करुणा रत्ने के साथ। बेंच में यहाँ पे जेफरी वंदरसई लेग स्पिन बॉलर है, ध्यान रख के चलना, आ, बाहर बैठेगा। बाकी यहाँ पे समीरा विक्रमा जो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट रहा था लंका प्रीमियर लीग में, बहुत अच्छी फॉर्म में था, बाकी बाहर बैठे तो नजर आएगा। बाकी यहाँ पे है Ashen Bandara, right hand batsman, leg spin bowler, इसका भी लंका प्रीमियर लीग बहुत अच्छा गया था बैटिंग के साथ, part time leg spin bowler है। बाकी निवानी दो फर्नांडो यंग प्लेयर है और इसने लंका प्रीमियर लीग में अच्छी परफॉर्मेंस की थी और मुझे लगता है फ्यूचर में आपको श्रीलंका की टीम से खेलते नजर आएगा, जिस तरीके की बैटिंग ये लंका प्रीमियर लीग में कर रहा था, बहुत अच्छा बैट्समैन है। बाकी है प्रमोद मधुशन, आपने इसको एशिया कप में खेलते हुए देखा होगा, राइट आर्म फास्ट बॉलर है।
इंपॉर्टेंट आपके लिए जो बनने वाला है डेफिनेटली यहाँ पे मेले बनेगा पाथुम निशांका, यहाँ पे बनेगा अविष्का फर्नांडो ग्रैंड लीग के लिए, यहाँ पे मेंडिस स्मॉल लीग के लिए बन जाएगा। बाकी मेरे लिए रहने का यहाँ पे दसुन शानाका, वनिंदु हसारंगा, देन यहाँ पे आ सकता है आपके लिए कासुन रजीता और चामिका, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की पांच टीम दे रहा हूँ, आप सेम टीम के साथ किसी भी ऐप में जा सकते हो, आपको कोई क्रेडिट का इशू नहीं आएगा और आप सेम टीम के साथ किसी भी ऐप में जा सकते हो। बाकी मेरी इन्वेस्टमेंट जो रहेगी वो विजन इलेवन ऐप पे रहेगी। लास्ट ढाई साल से खेल रहे हैं, काफ़ी अच्छी अर्निंग्स और विनिंग्स करी, तो आप भी इस ऐप में खेल के अच्छी खासी अर्निंग्स और विनिंग कर सकते हो। इस ऐप का लिंक का जब टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ मिल जाएगा। रेफर कोड आपके लिए सेम एज ऑलवेज रहने वाला है, doctor D O C T O R. Refer code doctor डालो एक तो फ्री का बोनस मिल जाएगा, दूसरा हमारे Fantasy Doctor की फैमिली में ऐड हो जाओगे, जिससे आपको फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी ऐप में। तो रेफर कोड का जरूर यूज़ कर लेना साइन अप करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया। बाकी एंट्री फीस बहुत कम है, क्रेडिट का इशू नहीं आता और यहाँ पे कंपटीशन भी काफ़ी कम है। स्मॉल लीग की टीम ये रहेगी, इसमें एक आधा चेंज कर सकते हो। मैंने मेंडिस को ज़्यादा प्रेफर करा क्योंकि अच्छी फॉर्म में भी है, आप राहुल के साथ भी जा सकते हो। फिर आपको फिर एक इंडिया का एक्स्ट्रा प्लेयर ड्रॉप करना पड़ेगा क्योंकि सात ही प्लेयर मैक्सिमम ले सकते हो। ईशान किशन बाहर ही बैठेगा, मोस्ट चांस है क्योंकि गिल खेलेगा। बाकी यहाँ पे है समर विक्रमा के चांस नज़र नहीं आते खेलते के टीम में। बाकी यहाँ पे मैंने लिया है, बाकी आप ट्राई कर सकते हो राहुल को भी। मैंने विराट कोहली यहाँ पे मैंने लिया, शर्मा को यहाँ पे, शनाका को आप यहाँ मैंने लिया अय्यर को। अय्यर की जगह आप गिल के साथ जा सकते हो, ये चेंज आप कर सकते हो। अशिता फर्नांडो ग्रैंड लीग की पिक बन जाएगा। इसके अलावा देखोगे चरिता सलंका को ग्रैंड लीग की रिस्की टीम में ट्राई कर सकते हो। बाथुम निशांका आपके लिए मैं बोलूँगा कि स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। बाकी मैंने लिया वनीदु असरंगा, हार्दिक पांड्या, यहाँ पे अक्षर पटेल, जिस तरीके की पिच है तो यहाँ पे आप बाकी धनंजय डिसिल्वा के साथ आप जा सकते हो। बैटिंग है पार्ट टाइम कुछ ओवर बॉलिंग करते हुए नजर आएगा। बाकी अगर बात की जाए तो मैंने लिया यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में रजीता, सिराज और उमरान, आप यहाँ पे जा सकते हो। आ, अगर चहल खेलेगा तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना है, अदरवाइज यहाँ पे चांस ही है कि कुलदीप भी खेल सकता है। और चामिका करुणारत्ने अच्छा ऑप्शन है, तीक्षाना अच्छा ऑप्शन है, लहिरू कुमार और ग्रैंड लीग में ट्राई करना, विकेट टेकर बॉलर है। ये कुछ ऑप्शन बनेंगे। कैप्टन जो मेरा रहेगा वो है मेरा यहाँ पे हरसारंगा, जिस तरह की कहीं ना कहीं जो स्पिनर्स के लिए कुछ है इस ग्राउंड पे। बाकी वाइस कैप्टन मेरा हार्दिक पांड्या, मैं रिवर्स भी कर सकता हूँ, कैप्टन पांड्या को वाइस कैप्टन यहाँ पे हसरंगा को दे सकता हूँ। और आपके वाइस कैप्टन कैप्टन की जो ऑप्शन है उसमें अक्षर पटेल, रोहित शर्मा, विराट कोहली, तो इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी आता है ग्रैंड लीग की टीम। जो ग्रैंड लीग की टीम वन मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये रहेगी, ये ग्रैंड लीग की टीम टू रहेगी मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए, ये मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम थ्री रहेगी, ये ग्रैंड लीग की टीम फोर रहने वाली है आपके लिए, ये ग्रैंड लीग की टीम फाइव रहेगी आपके लिए। बाकी मैं स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की फाइनल टीम जो होगी मैं वो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें जैसे बताया। तो मिलता है फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।